देखिए भारत एट नाइन कावेंद चौहान के साथ अगर आपने इसलाम के जिहाद को नहीं पिठाया तो जिहाद आपको कवर जहाँ हो आँ उसकी कवरों से खोद कर फासी पर रखाया जाना चाहिए या उसकी कर्दन काड़िए अदार लूम देव बन की नाजयद अलाद है तालीबान पात में लेकिन पीचे भी नेता ही आपक काडिल हैं मैं तो चाहता हूँ मुसल्मानों के जिहादी मेरी हत्या गरेता की दुनिया ये देखे कि जिहादी करते क्या है मशकार भारत एट नाइन में एक बार आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ काविंद्र चौहान आज हम मौझूद है गाजयबाद के डासना देवी मंदिर में यहां हमारे साथ मौझूद है महंत नरसंगानन महराज जी तो इनसे हम बातचीत करेंगे कि आखिर क्यू व महराज जी कठिन सवाल होंगे लेकिन सबसे पहला सवाल तो यही है आपके बारे में बातचीत जादा चलती है चर्चाए जादा चलती है तो ऐसे में एक सवाल जो है वो जनता ने हमारे पस भेजा था सबसे बहले उसी से शुरुआत करेंगे आप हिंदूों से अधिक प्र से पहले हैं यहुदियों से पहले हैं पार्σιों से बित्नी प्रेम जो मेरा द significतने हूं इसलाम से मेरी लड़ाई है वो इसलिए कि उन्होंने कुरान में लिख दिया है उनके है मोहम्मद हुआ मुहम्मद ने जो काम किये मैं उसके बारे मैं पूरी दुनिया को सच्चा ही बताता हूँ और उनकी कुरान मैंने थोरो पढ़ी है कुरान का है कि एक अक्षर मैंने पढ़ा हुआ है और मुझे पता है कि कुरान मेरे कतल का आदेश देती है मेरे बच्चों के कतल कादेश देती है मेरी बेहन बेटियों के बलातकार कादेश देती है मैं इतना मरा हुआ आदमी नहीं हूं कि मैं देखूं कि कोई मेरे बच्चों को मारने के लिए तैयार है मुझे मारने के लिए तैयार है मेरी बेहन बेटियों को बरबाद करने के बड़े विद्वानों विने भी कुरान को पढ़ा है, लेकिन वो लोग कहते हैं कि शांति का संदेश देती है, और जो लोग भटके हूए है, उन्हों दरसल कुछ और पढ़ा। प्रदानमंत्री ग्लैटिस्थोन उन्होंने ये कहा है क्या वीश्चन चर्चन उन्होंने का जब तक ये कुरान धर्ती पर रहेगी ये तो हिंदुस्तान के जिन्हें बड़े-बड़े विद्वान कहते हैं उन्होंने कुरान पढ़ ही नहीं है वो डौं करते हैं पाखंड कर हुँ हमसन्यासियों को कौल्टिशियों की चर्चा नहीं करने खागे नहीं है अन्हें और न चिंए उन्हें दिशा देने के लिए नहीं बने होते हैं सम्झयासियों के संभ्रभी होटारन के नникиं पारुकि विस्तार की बात करता है av मारा सनातन कैदा, दुनिया को सनातन मना, लेकिन इसका मतलब भी तोड़ी है कि मैं दूसरे के लोगों को, बच्चों को कतल करूँगा, उनकी ओरतों से बलातकार करूँगा, उनकी संपत्ति पकपजा करूँगा, अब धर्मांतर आपकी नजर में ठीक है, अगर लीगल तरीक करते हैं, जीवित व्यक्ति की सब्सक्राइब भड़ी खास बात होती है, कि वो विरोध करना जानता है, जो अन्याय का, अत्याचार का विरोध नहीं करता, उसे जीवित नहीं मनना चाहिए, ठीक है, बिना किसी क्राइम के, बिना किसी वायलेंस के, अगर धर्मांतर आपकी जैसे हैं, क्रिस्टिन की बात करो, बड़े आजकल वीडियोज वायरल होते हैं, बड़ी चीजे सामने आती हैं, निकल कर, कि किस तरीके से पास्टर जो हैं, पादरी लोग जो हैं, वो किस तरीके से लोगों को बर्गला रहे हैं, धर्मांतरन की तरफ प्रेरित कर रहे हैं, वो चीज़ कितना आप सही देखता है। पूरी दुनिया में लगबग मर चुकी है। अगर आप लंदन के नागरिक हो गए, यूके के नागरिक हो गए, जर्मनी के नागरिक एक बार बन गए तो आपका धरम कोई भी हो। वो आपको इसकी स्विता देते हैं की नहीं देते हैं। आप वह के आपके बहुत दोस्त होंगे, रिस्तदार होंगे, आजकल तो आदा हिंदुस्तान बहार रह रहा है इसा कुछ नहीं है यह किसी पागल एक सुप्रिम कोड के जज ने वर्डिक दिया था और उसके लाद मूर्ग हिंदु को क्यों कि नो तो पता ही नी कि क्या बोलना क्या नी बोलना उनमें गुद्धि तो अपनी प्रियोग करते नहीं जल साब ने कहा है जल साब ने कहा है तो किसकी पूजा करने किसकी पूजा नहीं करने धरम ने हमें सिखाया कि हमें अपनी बहन के साथ क्या वेवार करना मा के साथ क्या वेवार करना बेटी के साथ क्या वेवार करना पत्नी के साथ क्या वेवार करना मित्र के साथ क्या वेवार करना रिस्तधारों के साथ क्या दोनों अलग अलग चीज़ नहीं है जो मेरे लिए खतरा नहीं है मैं उससे लड़ना नहीं चाहता मैं चाहता हूँ हो सब एक रहें और सब मिलके इसलाम के जिहास से लड़ाए क्याँ कि दुनिया में इसलाम के जिहाद को मिटाना बहुत जरूरी है अगर आपने इसलाम के जिहाद को नहीं मिटाया तो जिहाद आपको मिटाया है ठीक आप क्या चाहते हैं आप जर्मनी के जियूस की तरह जिस तरीके से काकी आगया बरता हो यहुदियों के साथ वो मुसल्मान ने कर आए था अब वो खुल के आ गई हिटलर को बरगलाया था मुसल्मानों के कुछ लोगों ने और उन्हों ने वो चीज़ अगर सही नहीं थी तो फिर यहाँ पर कैसे सही हो सब्सक्राइब करता हूँ हमने कहीं दुनिया में जागर लोगों का ऐसा नहीं मारा किसी की आगात नहीं होनी है कि वो आपने किताबों में लिख के रख दे हमारा कतल उसके लिए जाया है हम उसके लिए ओंगतल है जिसने लिए लिखा है वो अपरादी था मेरे 50 करोर भाई बहनों की हत्या का मुकदमा उस पर चलना चाहिए और उसकी कबर जहां हो वहां उसकी कबरों से खोद कर फिर उसे फांसी पर अटकाया जाना चाहिए या उसकी गर्दन काटने चाहिए जिन्हों ने इस तरह के कतले आम को करवाया है जो इस कटले आम के इस गुनाहे अजीम के जिम्मिदार है ठीक है तो फिर क्या करना है 25 करोड 30 करोड़ जो मुसल्मान है भारत में उनका च्छीन करना है उन्हें पता ना इसलाम की असलिएट को कि इसलाम किया है जिस दिन हो जाकर नहीं मिलेंगे तो कैसे आपका मैसेज मौचेगा अपने मेरी बैटी निलाम कर दिया अपनी बैटीव को निलाम किया न यह उन्हें सम्phones ज़री है दीमंस्ते है यहां भी लोग जो है वो connect है उदर से अरे उनका प्रोडेक्ट हैं वाई, कनेक्ट नहीं है, दारुलूम देवबंद कनेक्ट नहीं है तालिबान से, दारुलूम देवबंद की नाजायज उलाद है तालिबान, दारुलूम देवबंद की, मुल्ला उमर कहा का विद्यारती, मुल्ला उमर दारुलूम देवबंद क यह सवह करोड का, हमने एक MINI STADμ बनाया, सवह करोड रूपे का, हम जूट बोलते हैं नहीं हमारे आप जाकर देखो, सवह करोड रूपे लगे है, तो उसमें क्या क्या सिखायाए जाएगा? उसमे बच्चें को कुश्टी, कबड़ी, जुड़ो और वॉक्स है। और परंपरा का जो खेल है, उन्हें भेज़ेंगे आर्मी में और पुलिस में. हम चाहते हैं कि आज हिंदुस्तान में सबसब बड़ी समस्या क्या है? कि जो लड़का पुलिस में है और आर्मी में है वो मुसलमानों से पिटके तो अपनी लेकिन कहा तो जा रहा है कि महराजी अपनी सेना का निर्माड कर रहे हैं दरसल मारा जी यह समझ में नहीं आता थोड़ा सा पहले आपके बारे में जो विपक्षी पार्टियां थी जो विरोधी लोग थे वोई यह कहा करते थे कि आप दरसल बीजेपी की बी टीम का हिस्सा है बीजेपी का एजेंडा आप चला रहे हैं बाद में लेकिन बाद में लेकिन कहा गया बाद में लेकिन बीजेपी के नेता ही आपके खिलाफ हो अपना अपना खून हमने मोदी के लिए कि बेवल पसीना नहीं बहा है, हम भारत को में मोदी जी को पुर्दान मंतरी और योगी जी को मुक्य मंतरी बन मने के लिए जितनी मैंना रहा हूँ है, वेजेगों के नेताओं को मम्हेंस, जिपना हो, तो उने बुरा लगा, क्योंकि सत्ताव में मज़ा आ गया ना, हम भारत के अंदर केवल एक नेता का संबान करते हैं, उस नेता का नाम है योगी आधितनाजी महराज, क्योंकि राजिती की असलिएत को हम अच्छे करें लेकिते हैं, लेकिन आप पर कुछ कारवाई नहीं नहीं पूछताज में राजनीतिक संबाइब कैसे हो सकता है, मैं भारत में केवल एक नेता को मानता हूं योग जितनाजी को, वही और वही इस राज के मुखिया है, तो वही मैं जाना चाहता हूं कि आपके खिलाफ F.I.R होती है, शिकायते होती हैं, सब कुछ होते हैं, तम सनातन को आगे बढ़ाने का केवल वही तरीका है, अगर हम हिंदूों ने योगेसपर को नहीं समझा, तो ना हम बचेंगे, ना हम बचेंगे, ना हमारा वंस बचेंगे, भगवान के दिखाये मार्क पर चलिए, हाँ ठीक है, यह बताईए, वहाँ पर यह तो कहीं भी नहीं है जिहाद को मिटाना, इस्लाम को खतम करना है, अन्या और अस्तियाशारी से लड़ना ही, हमारा सब भड़ा धर्म है, तो जूट पाप, अपराद, इन चीजों से लड़ना है, तो यह तो छोटे-छोटे अपराद है, जूट पाप, इस्लाम सब अपरादों का एक बहुत-ब क्रिमिनल्स और इसलाम इसे वेल डिफाइन सेट आफ ओल क्राइम्स दुनिया में जिस तरह का भी जिरायम हो सकता है उसी तरह का जिहाद होगा महराज हो सकता है कभी-कभी आपको गलत फैमी भी हो जाती हो कि कुछ दिनों पहले एक बच्चा आप क्या पकड़ा गया था दस साल का उसको लेकर आपने कहा कि वो रेकी करने आया था पुलिस ने कहाए कि वो सेट सी डासना आया थे उसके परिजन लेकिन फिर जुट बोल रही है पुलिस कोई पता सच्चा ही क्या है लेकिन यहां अभी देखें परस आप पुलिस वाली तो पीटे हैं जोगी प्रवारी को पीटे हैं मुसलमानों की औरतों ने खुसमान खरो करने आते हैं दद्दस साल के लड़के 14-14 साल के तेरे-3 साल के लड़के कतल करते हैं मुसलमा एकसपार्ट है वो इसमें गिराइम पर मुसलमानों का आज 100% कबजा है अब कहां लड़ाई जगड़े में पड़ गया है कहां इतने बड़ी-बड़ी चीज़ आतंगवाद ये स बचाया है हम जिन्दे हमारी ताकत क्या है आपको पता है आपकी जान की कीमत क्या है आपकी जान की कीमत एक इनसान भर नहीं आपके अगर कुछ भी होता है अगर आप पर हमला भी होता है तो इससे कितनी बड़ी यहां पर घटना हो सकती है दंगा भी भलक सकता है आप समझ जिहादी मेरी हत्या करें ताकि दुनिया यह देखे कि यह जिहादी करते क्या है। कोई मुसल्मान कहता है मुझे हिंदू बंगना उसका स्वागत है। कैसे स्वागत होगा महराज? आपके लोग तो वापस लोटा देंगे उनको? नियत का कैसे पता करेंगे? अगर कोई मुसल्मान यह कहता है कि मुझे हवन पूजा में लेना है तो हमारा तो अपने भी दिये। आओ हमारा जो पंची गभ्या होता है पंची गभ्या को आपर साथ घ्रहन करो। पंची गभ्या होता है हमारा हम उसे चखा देते कि इसे खाले अगर उसने खाली है तो समझो उसके मन में धरम के पृति कोई है हम उससे पुजा भी करवाएंगे ठीक है मारा जी बताई है महिला आयो की जो चेर्मेंथी रेखा शर्मा उनसे भी आपका काफी विवाद चला आपने कोई टिपणी करी उन्होंने कुछ कहा आपने आफिर में माफी मांगी मेरी एक बात थी मेरे मतलब मैं ऐसे जनल बैटके बात कर रहा था तो मेरे बात किया है एक बीजेपी के नेता भी आपके खिलाफ हो गए तो बात को बहुत बहुत दूर्गती है राजनिती जो है इस टाइम गॉलिवूड से भी बुरा धंदा होगी हमा जितनी भी महिला है अच्छी महिला है घर बैट गई है जितनी बी अच्छी महिला है वो अपन या कोई बहुत बड़े परिवाल जाए घर बिद उन्पर क्या गें कि कुटी महिलायए उन्पर क्षह कर लेंगे अलाता है मैं जानना चाहा हूँका तef выпуск गद्री मंत्री में जए होई तो तो इतने बड़ी हैं तो इसे सब्धेस का बात के नहीं तक रहिता है तक राज परिए ने ने बसेशा के कि बहुत बात कि तो आप उसको बाहर लाइए एक और मुकदमा मेरे पर हो और कहा होता है महाराजी यह तुड़ा इसके बाते हैं महिलाओं का राजनीती में होना चाहिए होना चाहिए हम हैं सनातनी हमारा सनातन दर्म ये कहता है जहां नारी का सम्मान होता है नारी को उजा जाता है वहां देवताओं का बास होता है तो हमेशा नारी होनी चाहिए लेकिन इस तरह से नारी नहीं होनी चीजिए इस तरह से नहीं होनी चीजिए इस तरह से नहीं होनी चीजिए इस तरह से नहीं होनी होनी चीजिए इस तरह से नहीं होनी चीजिए इस तरह से नहीं होनी होनी चीजिए इस तरह से नहीं होनी चीजिए नहीं होनी चीजिए नहीं विचहरी उन्हें काम करा नहीं जो बच्छपन से लगी थी और बूढ़ी होके मरी, महले का टिकर्ट तक नहीं मिला, महले का टिकर्ट तक नहीं ले पाई, ऐसा नहीं है, संग को बड़ा बनाने में बहुत सारे कारे करता हून अपनी जान दिये, जिसमें महिलाओं को भी आपके बानाना बहुत संग करता है, आपको बड़े का श्सप्रों और सेमति ये नहीं करता है, वहाँ जबरतस्ती है राजनिती में जबरदस्ति है। आपको कुछ करवाना है, तो आपको ये करना पड़ेगा। क्योंकि राजनिती का सिस्टम पुरसों के हाथ मैं है। जितनी भी आपको बड़ी महिले में दिखाई जे रही है, नि एक का भी संबान नहीं करता ह। एक भी महिला का सम्मान करता हूं, वो तो राजपरिवार से आए, लेकि फिर भी उनमें था, कि उनका सम्मान करता हूं, बाकी विजयरा राजपरिवार से दिया थी, जो नीचे सोटकर जो उपर तक पहुंची, उन्होंने काफी महनत कियोगी, संगर्ज क्या हो, नाम ठीक है, काफी समय से आपके यहां लगाता, कॉंट्रोवर्सी आ रही है कि आज हमने इसको पकड़ा, यह हमें मारने आया था, आज हमने इसको पकड़ा, यह मारने आया था, लेकिन अभी तक कुछ निकल के नहीं आया आखिरी में, कि इते कौन लो, ठीक है, धर्मांतरन का लगने घर्शन से आपका कया संब्ध, और अजियर अभी तक अभी के ने आखिर अचार्णान के हमारने आदो, कि नकारत ने हमें और उनके पास साइनाइड था, हमने पुलिस को पकड़के लेके कूं जाए धा, फ्यवेलमने पसम पारे संच्वान थे, फैन और यह मारने पकड़ा जा रहा है आप पता कर लो वो सबसे पहले बतारा कि मेरा टार्गेट नर्सिंगा नंथा तो पुलिस पकड़ रही है मैं थूली पकड़ रहा हूं दिल्ली में पिछले तीन साल में अभी परसो आतंकवादी पकड़े गए दिल्ली में उनके पास सबसे पहली चीज क परदा रहा है तो बचाने का प्रयास कर रहा है कि अच्छी तरह जानता हूँ बचाने का प्रियास कर रहा हूं अंतें प्रियास मुसल्मान होगा भारत का प्रधान मंत्री एक बार मुसल्मान बना तो केवल अगले 20 सालों में 50% हिंदू का कनवर्जन हो जाएगा 40% हिंदू का कदर हो जाएगा 10% हिंदू बचेंगे वो कहीं विदेशों में या रिफूजी केमपों में रह रहे होंगे मैं इस भविश्चे को बिल्कुल ऐसे पढ़ पारा हूँ मुसल्मान तो सिक्षा के लिए तक लड़ रहा है वो कह रहा है कि उस बचाए तो हजारों परिवार हैं इसके पीछ आपको समस्यानी लगती है कि कम्यूनीटी में एक साथ रहते हैं घुलते मिलते नहीं और लोगों से आर्म जिवनन में वो सब सारे वो चोरों के ढथे तो कłemिलों के गिरूआ outras ये कुम्यूनीटी में मिलएमिके तेके सुनिए इसलाम अपने आप में पूरी पूरा तंत्र है इसलाम ये मना करता कि तुम्हें किसी काफिर से मिलना नहीं है वो इसलाम को फॉलो करते हैं भाई वो अपने धरम के बहुत पक्के है धरम पे जितना कच्चा है वो हिंदू कच्चा है इसलाम अपने धर्म पे बहुत पक्के हैं मुसल्मान वो उसी को फॉलो कर रहे हैं जो मुहमाद उने कहके गया है जो पुरान में लिखा हुआ हुआ है तो आपसे जो मेरा आज पूरा साक्षातार का जो मेन एजेंडा था वो यही था कि एक ख़बर सुनने में आई कि आप ख कुछतापूर्ण बाते हैं यह हमारे खिलाब जो है बहुत सारे लोग है नेता भी होते हैं अभी नेता भी होते हैं हमारे विरोधी बहुत सारे हैं वह यह ओपन है सब कुछ आप योग सिखाएंगे एक्सरसाइज सिखाएंगे उसके साथ मार्शालार की सिखाएंगे गाएगा हमें जो अपने जीवन में इतना अफमान सहना पड़ा हमें पुलिस वाले दो दो मनलब जो हमारे बच्चों जैसे हैं वो भी धंका देते हैं 1223 साल के 24 साल के जो IPS अफसर होते हैं हमसा बगतमी जी कर जाते हैं हम चाहते हैं कि हमारे लड़के पुलिस में आरारमी में हो जो बाबा के पास से पड़के जाएं और ये हम केवल अपना नहीं कर रहे हम इर्धेश नर्मार के काम के लिए पूरे देश के अंदर हम बाबाई ह से कहेंगे कि आप लोग ऐसा करो तो बिरोक्रेसी में भी आपको लगता है कुछ दुनों पहले चर्चा होने लगी थी कि बिरोक्रेसी में किसी तरीके से बुष्टने का काम कर रहा है। आप से भी सुना था मैंने करवाया है। लगी तो गोबर गणेस है। बलकि बीजेपी वाले। पार्टी बहुत घटिया पार्टी है कि दोस्त आर दुसमन में अंतर समझती नहीं है। इस पार्टी को अपने दोस्तों में दूसमन में हमारे मर्डर की पूरी कोसिस की थी। हमारे प्रैस कांफरेंस करके बोलना पर दर्मांद रंट्रन की तीसरा दे het है यह हम बहुत पहले भुक्त हुश्वान की रूप में राष्टपधी बन जा युश्य को गूश्य हम्हट जाय बड़ा भिल्क म्हिञ परिया नए, двर जो बात बात करें ना? अब्दूल कलाम की बात कर रहा हूं जो राष्ट्रपती रहा है जिसे भारत रतन मिला था जो भारत का राष्ट्रपती रहा जो अमेरिका गया था तो उसे नंगा करके तलासी ली गई थी सोनिया गांधी के देटरत वाली जो सरकार ने जो अब जेक्सन किया था उनने 124 मानते हो इसे हम फादर ऑफ इस्लामिक मानते हैं अब्दूल कलाम को अमेरिका ने यह एविडेंस दियते भारत सरकार को आप इसके बारे में दोबाद साब से पूछे ना तो इस पर चलिए ठीक है इसको छोड़ते हैं चीज़ और हामित अंसारी हुआ उसने वहां बैटके जिहाद किया और अब ये मुक्तार अबास नकवी है भारते जंता पार्डी का जो संक्या प्विबाग का मंत्री है कि वहां बैटके जिहाद कर रहा है बेसिकली इसलाम की ताकत को समझो कोई मुसल्मान कितने बड़े पद्वे पहुंच जाए वो जिहादी ही रहेगा वो अबसा नहीं समझता होगा नहीं हर मुसल्मान की बात कर रहा हूं जो मुहम्मद पर विस्वास करते हैं और कुरान पर विस्वास करते हैं वो ऐसा ही सोचते हैं और जहां तक बात है कि आपके दोस्त मुसल्मान होंगे अपने घर मत ले जाना कभी अगर आपके घर की महिला काफी साजिशे भी होती रहती है लेकिन आपको पता भी नहीं होती है लेकिन कोई तो बात है जो आप तक आज नहीं आती है मेरी मा है महादेव है मेरा उनमाटल विस्वास है और बत्यू के पृति जरा सा किंचित मातर भी भैवीत ना होना यह मेरी मा को और महादेव को बहुत अच्छा लगता है लोग तो यह कहते हैं कि बीजेपी का पूरा सरख्षड आपको मिला हुआ इसलिए आप खुल कर बाते कह पाते हैं रक पाते हैं इसको थोड़ा सा बोल दीजो खुल के बोल दीजेए बीजेपी का संदक्ष्ण लगर मुझे होता हुँँ बीजेपी में कोई अच्छे लोग है, जैसे हमारे योगी जी है, योगी जी ने मेरे बारे में टीवी में बोला, मुझे बहुत अच्छा लगा, योगी जी को जब भी ज़रूत पड़ी, जब वो मुख्यमंत्री नहीं थे, तो हम हमेशा हमके साथ रहे, हम योगी जी के एक बीजेपी को जो कुछ कहना था, आपने बता दिया कि आप सिर्फ नेता को पसंद करते हैं, वो भी योगी महाराज को, बहुत बहुत शुक्रिया आप हमसे बादचीत करने के लिए, बड़ी बेवाकी के साथ आपने जवाब दिये, हमाराज जी का बहुत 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 बहुत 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 बहुत